हेलो फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम बात करेंगे सिव ठाकरे और बीना के रिस्ते के बारे में कुछ लोगों को लगता है सिव सिंगल हैं और कुछ लोगों को लगता है सिव रिलेशनसिप में हैं और इसलिए उन्होंने बिग बॉस के घर में किसी भी फीमेल कंटेस्टेंट को फ्रेट नहीं किया दोस्तो इस वीडियो के जरीए हम सिव के रिस्ते की सारी सच्चाई जानेंगे इसलिए वीडियो को एंट तक जरूर देखें और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर वेल आइकोन प्रेस कर दें तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं वीना का पूरा नाम वीना जगताप है वीना एक 25 वर्षी एक्ट्रिस और मॉडल है जैसा के आप लोगों को पता होगा शिव ठाकरे मराठी बिग बॉस में थे और वहां के वो विनर रहे शिव और वीना की दोस्ती मराठी बिग बॉस में ही हुई थी और शो में ही ये दोस्ती प्यार में बदल गई शिव ने जब अपने सुरुआती करियर में उनका इरादा कमजोर पड़ गया और ये बोलना गलत नहीं होगा कि सिव को वीना से सीरियस वाला प्यार हो गया था मराथी बिग बॉस का एक बहुत प्यारा मुमेंट वाइरल हुआ था जब वीना बीमार थी तो सिव ने वीना के लिए दिल के आकार की रोटियां बनाई थी इसके अलावा सिव ने एक टास्क के दोरान वीना का नाम भी अपनी कलाई पर टैटू करवा लिया और वो टैटू सिव की कलाई पर आज भी है मराठी बिग बॉस में तो वीना और सिब खूब साथ देखे इन दोनों को साथ में पसंद भी खूब किया गया इसलिए फैंस ने इन दोनों की जोड़ी का हैश्टेक चलाया सिबीना लेकिन दोस्तो मराठी बिग बॉस खत्म होने के बाद सिब और वीना भी साथ में दिखना बंद हो गए जिसके बार लोगों ने इन पर आरोप लगाया कि ये रिस्ता सिर्फ गेम के लिए था सिब ने भी लोगों के आरोप पर कुछ नहीं बोला लेकिन हिंदी बिग बॉस में जब सालीन ने पूचा के रेलेशनसिप स्टेटस तुम्हारा क्या है तो सिब ने बोला मैं सिंगल नहीं हूँ वहीं एक टास्क के दोरान सिब ने अंकित से किसी बात को लेकर बोला मुझे वीना की याद आ गई इसके अलाबा जब एक एपसोड में सिब कनफेसन रूम में जब बिग बॉस से इमोशनल टॉक कर रहे थे तो उन्होंने बोला कि मैं कभी कभी इमोशनली कमजोर पढ़ जाता हूँ और ऐसे में मुझे मेरे परिवार या वीना की ज़रूरत लगती है तो इससे यही सावित होता है कि वीना और सिब रिलेशन्सिप में हैं वरना वो नैशनल टीवी पर बिना वीना की मर्जी के उनका नाम नहीं लेते सिब ने बिग बॉस में वीना का नाम बिना जज़क के लिया है लेकिन वीना इस रिष्टे पर जादा खुल कर बोला नहीं करती है खेर वीना खुल कर बोले ना बोले अब तो ये जग जाहर हो चुका है कि वीना और सिव रेलेशनसिप में है बिग बॉस के घर में सिव को एक बहुत ही ख्लेवर और स्ट्रोंग कंटरस्टेंड माना गया है लेकिन स्ट्रोंग कंटरस्टेंड होने के साथ साथ सिव एक प्यॉर हट एमोशनल इंसान भी है दोस्तो हम आपको बता दें सिव अमरावती महराष्ट से बिलॉंग करते हैं स्कूल टाइम से ही सिव ने कड़ी मेनत करना स्टार्ट कर दी थी उन्होंने दूद के पैकेट बेचना, अखवार फैकना, ये काम बचपन में किये और साथ ही डांस भी सिखा जब वो अच्छे डांसर बन गए तो उन्होंने चोटी सी डांस क्लास स्टार्ट कर दी डांस क्लास से होने वाली कमाई से सिव ने इंजिनिरिंग की और अपनी बौडी भी बनाई इसके बाद सिव इंटर्टेन्मेंट इंड़स्टी में करियर बनाने के लिए और डिसन्स भी देने लगे उन्होंने कई और डिसन्स दिये लेकिन उनको पहली कामयाबी रियाल्टी सो रोडी से मिली वहाँ उनके और डिसन ने जजिस को बहुत इंप्रेस कर दिया ये बात साल 2017 की है सिव की बातों में इमानदारी और उनके बोलने के तरीके से जज रन विजे काफी इमोशनल हो गए थे यहाँ सिव ये सोतों न जीत सके पर उन्होंने दिल बहुत लोगों के जीत लिये इसके बात सिव को जो बड़ी सफलता मिली वो थी बिग बॉस मराथी सीजन 2 से बिग बॉस मराथी सीजन 2 के सिव विनर रहे और इसीलिए सिव को हिन्दी बिग बॉस सीजन 16 में इनवायट किया गया यहां भी सिभ एक स्ट्रोंग कंटरस्टेंड के तोर पर नजर आई हैं और उनकी करोड़ों फैन फॉलोइंग हो चुकी है तो फ्रेंड्स यी थी लव स्टोरी और बायोग्राफी से उठाक रेकी उमीद है वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी वीडियो एंड तक देखा है तो वीडियो पर अपना रिस्पोंस जरूर दें अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और कमेंट करें आपकी हर कमेंट हमारे लिए बहुत वैल्यू रखती है साथ ही अगर आप हमसे इंस्टाग्राम पर भी जोड़ना चाहते हैं तो जरूर फॉलो करें वीडियो एंड तक देखने के लिए थैंक्स हमारी हर अपडेट से जोड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकोन प्रेस कर लें तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में